Hello friends, welcome to my fit channel. दोस्तों, UP TGT 2021 के जो 8 अगस्त को एग्जाम हुआ था उसका सभी क्वेश्चंस का सॉल्व मैं करा रही हूँ। यह पार्ट नंबर थर्ड है जिसमें दो पार्ट में 80 क्वेश्चन हो गए हैं, इसमें आपका 45 क्वेश्चन रहेगा। तो दोस्तों, यदि आप फिजिकल एजुकेशन के किसी भी competitive exams TGT, PGT, KVS, NVS, CLT का प्रिपरेशन सिलेबस के अकॉर्डिंग कर रहे हैं तो मेरे चैनल पे सभी वीडियो सिलेबस के अकॉर्डिंग है। सभी वीडियोज को वॉच करके अपनी तैयारी को आप बेहतरीन कर सकते हैं। एंड दोस्तों, 100 से ज़्यादा एमसीक्यूज क्वेश्चन प्रीवियस ईयर के कराए गए हैं, उसका प्रैक्टिस करना आप ना भूलिएगा। तो दोस्तों चलिए चलते हैं आज के प्रश्नों की तरफ। तो दोस्तों क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सा पेशी कोशिका का पावर हाउस कहलाता है? निम्न में से कौन सा पेशी कोशिका का पावर हाउस कहलाता है? तो कौन कहलाता है दोस्तों? माइटोकॉन्ड्रिया। जैसा कि दोस्तों इस क्वेश्चन को कई बार आपको दोहराते हुए हो गया है, ठीक है। माइटोकॉन्ड्रिया जहां पे कोशिकीय श्वसन होता है, संपन्न होता है, जहां पे ऑक्सीजन पहुंचाता है, ऑक्सीजन को हीमोग्लोबिन पहुंचाता है श्वसन क्रिया के द्वारा, और माइटोकॉन्ड्रिया में जाकर के यह ग्लूकोज प्रक्रिया करके ऊर्जा उत्पन्न करता है। तो इसीलिए माइटोकॉन्ड्रिया को कोशिका का पावर हाउस बोला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, व्यक्तिगत विभिन्नताएं निम्न कारण से हैं। किस कारण से व्यक्तिगत विभिन्नता पाई जाती है दोस्तों? वंशानुक्रम एवं वातावरण, वंशानुक्रम एवं पर्यावरण के प्रभाव द्वारा। ऑप्शन नंबर सी राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सा फुटबॉल से संबंधित नहीं है? तो कौन सा नहीं है दोस्तों? पेनाल्टी एरिया, ट्रैपिंग, ऑफसाइड, ये तीनों फुटबॉल से रिलेटेड है, बट अंपायर शब्द जो है वो अब फुटबॉल से रिलेटेड नहीं है। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उबेर कप के साथ जुड़ा हुआ है। क्या जुड़ा हुआ है उबेर कप के साथ? बैडमिंटन महिला, ठीक है, यानी उबेर कप बैडमिंटन महिला से संबंधित है। ये आपको विशेष रूप में ध्यान में रखना है कि उबेर कप बैडमिंटन महिला से है एंड थॉमस कप बैडमिंटन पुरुष से है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा उपकरण ऊंचाई को मापता है? तो कौन मापता है दोस्तों ऊंचाई को? स्टेडियोमीटर, ठीक है, स्टेडियोमीटर। नेक्स्ट है, स्वस्थ शरीर में स्वस्थ मन किसका कथन है? जैसा कि आप सबको पता है, अरस्तु जी ने कहा है। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे करेक्ट होगा। नेक्स्ट है, डॉक्टर बीसी राय ट्रॉफी का संबंध किस खेल से है? तो किस खेल से है? फुटबॉल से, ठीक है। यहाँ पे दोस्तों बीसी राय ट्रॉफी फुटबॉल से है, वही भी बीसी गुप्ता ट्रॉफी पूछता है तो वो बास्केटबॉल से हो जाता, इसको ध्यान में रखिएगा।
नेक्स्ट है कि निम्न में से कौन सा खेल प्रशिक्षण का सिद्धांत नहीं है? तो कौन सा नहीं है? रुके हुए चलने का सिद्धांत इसमें नहीं है दोस्तों। इसके अलावा अतिभार का सिद्धांत, निजता का सिद्धांत, विशेषता का सिद्धांत, ये तीनों सिद्धांत सीखने के सिद्धांत हैं। नेक्स्ट है, स्कैपुला अस्थि स्थित है। तो स्कैपुला अस्थि कहाँ पे स्थित है दोस्तों? जैसा कि आप सबको पता है, अपर बैक में, ऊपरी पश्च में स्कैपुला स्थित हमारे कंधे के पीछे है, स्थित है। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि लंबी कूद के लिए वायु का वेग कितने समय के लिए मापा जाता है? जैसे कि दोस्तों लंबी कूद के लिए वायु का वेग पांच सेकेंड के लिए मापा जाता है। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है। वहीं पे दोस्तों यदि 100-200 दौड़ के लिए, 100 मीटर दौड़ के लिए पूछता कि वायु का वेग कितने समय के लिए मापा जाता है तो 10 सेकेंड का होता। वहीं पे आपका बाधा दौड़ का होता तो 13 सेकेंड का होता। ठीक है, ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इनमें से कौन सी संज्ञानात्मक विकलांगता नहीं है? दोस्तों इसका क्वेश्चन का आंसर कहीं मिला ही नहीं है। इस क्वेश्चन को आपको देखना है कि इसका सही आंसर क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पिट्यूटरी ग्रंथि पाई जाती है। पिट्यूटरी ग्रंथि कहाँ पे पाई जाती है दोस्तों? क्रेनियल कैविटी में पाई जाती है। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से किस व्यायाम में किए गए कार्य को वैज्ञानिक आधार पर कार्य नहीं माना जाता? तो दोस्तों किसमें वैज्ञानिक आधार पर कार्य नहीं माना जाता? कार्य होता हुआ दिखाई नहीं देता है, आइसोमेट्रिक में। ठीक है, आइसोमेट्रिक में। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे करेक्ट है। नेक्स्ट है, पेरिटल अस्थि स्थित होती है। कहाँ पे स्थित होती है? खोपड़ी में। ठीक है, खोपड़ी में पेरिटल अस्थि स्थित होती है। नेक्स्ट है दोस्तों कि ओलंपिक झंडा सर्वप्रथम फहराया गया था। कहाँ फहराया गया था? आप सबको पता है, 1920 एंटवर्प ओलंपिक में सबसे पहले ओलंपिक झंडा फहराया गया है। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शब्द थपथपाना किससे रिलेटेड है दोस्तों? इस सबको पता है, मालिश से संबंधित है। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे करेक्ट है। नेक्स्ट है, परिस्थिति में बदलाव के आधार पर गतिज क्रिया का प्रभावी रूप से सामंजस्य करने की योग्यता को कहते हैं। तो सामंजस्य योग्यता, समन्वय योग्यता किसमें आता है दोस्तों? एडॉप्टेशन योग्यता, जहां पे परिस्थितियों के बदलाव के आधार पर सामंजस्य स्थापित करने की बात हो दोस्तों, वहां पे होगा एडॉप्टेशन योग्यता। आप इसको ध्यान में रखिएगा, परिस्थिति में बदलाव शब्द जहां पे आए वहां एडॉप्टेशन योग्यता होगा। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे करेक्ट है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, गैस्ट्रोनीमियस पेशी स्थित होती है, कहाँ पे वो स्थित होती है दोस्तों? जैसे कि आप सबको पता है पैर के निचले भाग में, ठीक है, हमारे घुटने के नीचे आप जाएंगे उसके पीछे वाले भाग में जो उठा हुआ भाग होता है वही गैस्ट्रोनीमियस मसल्स है, जिसे काफ मसल भी बोला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस विकास के लिए अंतराल प्रशिक्षण का उपयोग किया जाता है? तो अंतराल प्रशिक्षण यानी इंटरवल मेथड का प्रयोग किसके विकास के लिए किया जाता है? सहन शक्ति यानी एंड्योरेंस को डेवलप करने के लिए। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि उच्च स्तर पर प्रशिक्षण भार के अनुकूलन के लिए रूप में जाना जाता है। तो दोस्तों उच्च स्तर पर प्रशिक्षण भार के अनुकूलन के लिए एक्लेमेटाइजेशन को जाना जाता है। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी व्यक्ति की मानसिक आयु प्रायः पता लगाई जाती है, किस आधार पर पता, पता लगाया जाता है मानसिक आयु को? मनोवैज्ञानिक प्रशिक्षण के द्वारा। किसके आधार पर? मनोवैज्ञानिक प्रशिक्षण के द्वारा पता लगाया जाता है मानसिक आयु को, ठीक। नेक्स्ट है, गोनियोमीटर आंकता है। तो दोस्तों गोनियोमीटर लचीलापन को मापता है। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे करेक्ट है। नेक्स्ट है कि परीक्षण एवं त्रुटि सिद्धांत यानी ट्रायल एंड एरर थ्योरी किसने दिया है? तो सबको पता है थॉर्नडाइक ने दिया है। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है। नेक्स्ट है रिफ्लेक्स एक्शन यानी कि प्रतिवर्ती क्रियाओं का नियंत्रण कौन करता है दोस्तों? ये भी आप सबको पता है, स्पाइनल कॉर्ड द्वारा हमारे प्रतिवर्ती यानी रिफ्लेक्स एक्शन का नियंत्रण होता है। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पिरामिड प्रतियोगिता निम्न में से किस संवर्ग में आता है? तो यह किस में आता है दोस्तों? चैलेंज टूर्नामेंट में, ठीक है, चैलेंज टूर्नामेंट में आता है। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि स्थिर अवस्था से अधिकतम गति प्राप्त करने की योग्यता को कहते हैं। तो किसको कहते हैं दोस्तों? जो ही आपका on your marks set and go कहा जाता है, उसके तुरंत बाद आप स्थिर अवस्था से गति, अधिकतम गति प्राप्त करने की अवस्था में होते हैं, वही आपका होता है एक्सेलरेशन योग्यता। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे करेक्ट है। नेक्स्ट है लेडी रतन टाटा ट्रॉफी किस खेल से संबंधित है? तो हॉकी से। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे करेक्ट है। नेक्स्ट है ट्रांजिशन अवधि का लक्ष्य है। ट्रांजिशन अवधि का लक्ष्य क्या है दोस्तों? तो यह सामान्य स्थिति में आना यानी रिकवरी पीरियड होता है। जैसे कि दोस्तों पीरियडाइजेशन में तीन फेज होते हैं, कौन कौन से? प्रिपरेशन पीरियड, प्रिपरेटरी पीरियड, कौन कौन से होते हैं? तीन, preparation, preparatory period, competition period and transitional अवधि। तो ट्रांजिशनल अवधि में जो होता है वह रिकवर होता है, सामान्य स्थिति में आता है, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत ने दूसरी बार एशियाई खेलों में किस वर्ष आयोजित किया? तो दोस्तों पहली बार तो उन्नीस सौ इक्यावन नई दिल्ली में किया था और दूसरी बार उन्नीस सौ बयासी में नई दिल्ली में हुआ था। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे करेक्ट है। नेक्स्ट है, सार्जेंट जंप आंकता है। तो सार्जेंट जंप यानी कि दोस्तों वर्टिकल जंप को ही सार्जेंट जंप कहा जाता है। या किस क्या मापता है? हमारे पैरों की विस्फोटक ताकत को मापता है। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, आहार स्रोत की सूची को पोषक तत्व की सूची से सम्मिलित कीजिए तथा नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर दीजिए। जैसे कि यहाँ पे आपको देखना है कि दूध, पनीर, दही ये किससे रिलेटेड है? कैल्शियम से। मीट, अंडा, मछली ये किससे रिलेटेड है? प्रोटीन से। सब्जी समूह विटामिन से संबंधित है। और रोटी, चावल, अनाज आप सबको पता है कार्बोहाइड्रेट से रिलेटेड है। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राधा मोहन कप संबंधित है। तो राधा मोहन कप किससे रिलेटेड है दोस्तों? पोलो से। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि YMCA college of physical education के सबसे पहले आचार्य कौन थे? तो इसके पहले आचार्य थे एस सी बक, यानी पूरा नाम है हेनरी क्रो बक। ठीक है, ये भारत में शारीरिक शिक्षा के पितामह भी कहे जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि 400 मीटर बाधा दौड़ में एथलीटों को कितनी बाधाएं पार करनी पड़ती हैं? तो 10 बाधाएं। दोस्तों 100 मीटर बाधा दौड़, 110 मीटर बाधा दौड़ और 400 मीटर, इन तीनों में 10 बाधाएं पार करनी होती है। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्टर्नम हड्डी स्थित है, कहाँ पे स्थित है दोस्तों? स्टर्नम जो है हमारे छाती पर स्थित है, जिसमें पसलियां जुड़ी होती हैं, बारह बारह दोनों तरफ से, कुल 24 पसलियां जुड़ी होती हैं स्टर्नम में। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोहनी को मोड़ते समय बाइसेप्स पेशी कार्य करती है। जैसे दोस्तों पेशियों का कार्य होता है, एक मुख्य कार्य, एक सहायक कार्य, यानी कि एक एगोनिस्ट, एक एंटागोनिस्ट, एक एगोनिस्ट के विपरीत एंटागोनिस्ट होता है। तो जब हम जो हम पेशियों को मोड़ते समय या क्रिया करते समय जो मुख्य भूमिका अदा करता है उसको एगोनिस्ट कहते हैं। जैसे कि जब हम कोहनी को मोड़ते हैं तो यहाँ पे बाइसेप्स मुख्य भूमिका अदा कर रहा है कोहनियों को मोड़ने में, इसलिए यहाँ पे यह बाइसेप्स एगोनिस्ट होगा, जबकि ट्राइसेप्स एंटागोनिस्ट होगा। जो एगोनिस्ट के विपरीत क्रिया करता है वह एंटागोनिस्ट होता है। ठीक है, यहाँ पे मोड़ते समय मुख्य भूमिका अदा कर रहा है एगोनिस्ट, मुख्य भूमिका अदा कौन कर रहा है? बाइसेप्स मसल। तो बाइसेप्स मसल यहाँ पे क्या है? एगोनिस्ट है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, राउंड रॉबिन संबंधित है। तो दोस्तों किससे संबंधित है? लीग प्रतियोगिता को राउंड रॉबिन प्रतियोगिता भी कहा जाता है। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सा तरीका फिक्सचर डालने का नहीं है? जैसा कि दोस्तों लीग प्रतियोगिता में फिक्सचर डालने की तीन विधियां हैं, साइकिल, टेबुलर और स्टेयर केस मेथड। तो यहाँ पे सर्कुलर विधि नहीं है, ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रिलीज एंड रिवर्स तकनीकें संबंधित है, किससे संबंधित है बेटा? तो शॉर्ट पुट से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रतियोगिता पूर्व के आहार में अधिकतम होनी चाहिए, किस किसकी मात्रा अधिकतम होनी चाहिए? कार्बोहाइड्रेट की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 3000 मीटर स्टीपल चेज दौड़ में कितनी बाधाएं पार करनी पड़ती हैं? तो कितनी बाधाएं पार करनी पड़ती हैं? 28 प्लस 7 यानी कुल 35 बाधाएं प्राप्त कर पार करनी होती हैं, 28 बाधा दौड़ एंड 7 वाटर जंप। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि सीखा जाने वाला नया कौशल पहले सीखे हुए कौशल से भिन्न है तो सीखने का स्थानांतरण क्या होगा दोस्तों? जब सीखा जाने वाला जो कौशल है नया है और दूसरे से एकदम भिन्न है, तो यहाँ पे कोई सीखने की प्रतिक्रिया नहीं हो रही है, न तो ऋणात्मक हो रहा है न तो सकारात्मक हो रहा है, तो यहाँ पे शून्य होगा। ठीक है, शून्य हस्तांतरण होगा। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे करेक्ट है। यानी कि दोस्तों जब कोई सीखा गया क्रिया दूसरे कार्य में सहायता प्रदान करे तो सकारात्मक स्थानांतरण होगा, जब सहायता प्रदान न करे ऋणात्मक असर डाले तो ऋणात्मक हस्तांतरण होगा। तो जिसमें न कोई ऋणात्मक प्रभाव डाले न सकारात्मक प्रभाव डाले तो वह शून्यात्मक हस्तांतरण होगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से प्रमुख ग्रंथि कौन है, यानी मास्टर ग्लैंड कौन है? तो मास्टर ग्लैंड कौन है? पीयूष ग्रंथि। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है। नेक्स्ट है, अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो कहाँ स्थित है दोस्तों? आईओसी का मुख्यालय Switzerland, Geneva Switzerland. Option number C correct है। तो दोस्तों ये था आपके UP TGT के जितने भी क्वेश्चन 125 क्वेश्चन पूछे गए थे, 125 क्वेश्चन का हल समाप्त होता है। तो दोस्तों आई होप कि सभी क्वेश्चंस आपको समझ में आए होंगे। दोस्तों यदि आप किसी भी स्टेट की TGT, PGT, KVS, NVS, CLT का एग्जाम का प्रिपरेशन कर रहे हैं तो मेरे चैनल पे कंटिन्यू बन सकते हैं। मैं कंटिन्यू सभी टॉपिक पर वीडियोज डाल रही हूँ। जितने भी टॉपिक अभी बचे हुए हैं उन सभी को भी एक एक करके पूरा कर दूंगी। बस मेरे चैनल पे बने रहिए, आपका प्रिपरेशन बहुत अच्छे से हो जाएगा। एंड दोस्तों वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी किया कीजिए। एंड दोस्तों फर्स्ट बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे न्यू वीडियो का अपडेट आप तक पहुंचता रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।